India में 500 प्लस internet service provider है और देखा जाए तो नंबर वन पे Jio आता है, फिर आपको पता नहीं होगा कि सेकंड पे बीएसएनएल का नंबर है और थर्ड पोजीशन Airtel की है। लेकिन इस ब्रॉडबैंड वाली रेस के अंदर भी दो कंपनियों में अक्सर रेस लगी रहती है, एक है आपकी Jio और Airtel, यानी कि Jio का Jio Fiber आता है और Airtel का airtel xstream fiber आता है। पर आखिर इन दोनों में से बेटर कौन सा है, किसमें आपको बेटर वैल्यू मिलती है? इस सवाल का जवाब आज इस वीडियो के अंदर पता करते हैं और एक कंपेरिजन करते हैं दोनों के बीच में कि दोनों में से आपके लिए कौन सा ज्यादा सही है। तो सबसे पहले बात करें इनके प्लान्स की। अब देखो India में जितनी भी ऑपरेटर्स यहाँ पे अपने प्लान्स बेचते हैं ना, चाहे वो तीन सौ रुपए, चार सौ रुपए, पांच सौ रुपए का बेचे, उनके अंदर वो जीएसटी अलग से लेते हैं। इसलिए जो चार्जेस आपको मैं बताने वाला हूं उसके अंदर आपको एक्स्ट्रा जीएसटी ऐड करना पड़ेगा और उसके बाद कीमत यहाँ पे ज्यादा हो जाएगी। हालांकि बात की जाए तो एंट्री लेवल जो प्लान रहता है ये Jio में थोड़ा सा सस्ता है, जो कि आता है थ्री नाइनटी नाइन प्लस जीएसटी के साथ, और ये पर मंथ जो प्लान होते हैं उसके बारे में बात कर रहा हूं। और यहाँ पे आपको थर्टी एमबीपीएस की डाउनलोड और अपलोड दोनों देखने को मिलती है। इसके कंपैरिजन में Airtel फोर नाइनटी नाइन में लाता है, जिसके अंदर आपको फोर्टी एमबीपीएस की स्पीड मिलती है। बस इसके अंदर आपको कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स आपको देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पे Airtel की एक्सट्रीम की प्रीमियम सर्विस देखने को मिलेगी, विंक म्यूजिक का सब्सक्रिप्शन है, फास्ट टैग और अपोलो ट्वेंटी फोर सेवन के ऐसे कुछ सर्विसेज देखने को मिलती है यहाँ पे। और कुल मिला के बात है कि Airtel वाले थोड़ी सी ज्यादा स्पीड प्लस कुछ और चीजें देने की कोशिश करते हैं अपने एंट्री लेवल प्लान्स में। वहीं Jio यहाँ पे से प्योर इंटरनेट प्रोवाइड करता है। हालांकि एक बात बता सकता हूँ, ये जितनी भी कंपनियां Unlimited internet प्रॉमिस करती है, ये रियलिटी के अंदर थ्री थाउजेंड थ्री हंड्रेड जीबी और ये इसकी एफयूपी लिमिट रहती है। इसके साथ ही बात करें तो Jio के अंदर आपको एक सात सौ रुपए का भी प्लान देखने को मिलता है, इसमें हंड्रेड एमबीपीएस की स्पीड आती है। लेकिन Jio ने यहां पर क्या किया कि Airtel से कॉम्पीट करने के लिए कुछ ऐसे प्लान्स को इन्होंने इंट्रोड्यूस कर दिया जिसके अंदर यहाँ पे थोड़ी OTT apps दे सके। जैसे की बात करें फोर नाइनटी नाइन वाला प्लान है, इसमें थर्टी एमबीपीएस स्पीड है, लेकिन आपको छह OTT apps देखने को मिल जाएंगी उसके अंदर। वहीं ऐसी फाइव नाइनटी नाइन वाला प्लान है जिसके अंदर स्पीड उतनी रखी है, लेकिन यहाँ पे फोर्टीन OTT apps कर दी। और एक और एट नाइनटी नाइन वाला प्लान भी आता है Jio का, जिसके अंदर उन्होंने फोर्टीन OTT apps कर रखी है, लेकिन स्पीड को वन हंड्रेड एमबीपीएस कर दिया। और देखा तो कुल मिला के इन्होंने Airtel से कंपीट करने के लिए किया। Airtel Xstream और जो Jio जो OTT apps रहती है इसके बीच में डिफरेंस क्या है? देखो Airtel की एक एक्सट्रीम एक सर्विस आती है जिसकी वेबसाइट या ऐप पे जाके आप मल्टीपल ऐप्स का जो कंटेंट होता है वो देख सकते हैं। अलग अलग सब्सक्रिप्शन नहीं देता यहाँ पे Airtel, एक ही ऐप के अंदर उनका कंटेंट को यहाँ पे अवेलेबल करवाता है और वो उनके कंटेंट एग्रीगेटर है। और यहाँ पे जो OTT apps अवेलेबल है वो पंद्रह से ज्यादा है। जैसे की बात करें इरोस नाउ है, सोनी लिव है, लायंस गेट प्ले और काफी सारी रीजनल ऐप्स। और इसको अगर मैं Jio से कंपेयर करूं तो Jio अलग अलग ऐप्स का सब्सक्रिप्शन देता है, लेकिन वो एक ट्विस्ट के साथ आता है। देखो Jio के अंदर तो मल्टीपल ऐप्स आ जाती है। जैसे की बात करें यहाँ पे आपको सोनी लिव है, जी फाइव है, डिस्कवरी प्लस है, वूट देखने को मिलती है, Eros now, Lions gate play, ऐसी बहुत सारी ऐप्स हैं इसके अंदर। लेकिन बात यह कि काफी सारी जो ऐप्स होती है वो Jio के सेट टॉप बॉक्स में चलती है। Jio के अंदर एक अलग से सेट टॉप बॉक्स लेना पड़ता है और अगर आपने किसी इंटरनेट प्लान को सब्सक्राइब किया तो उसके साथ जो ऐप्स आ रही है उनको आप Jio टीवी बॉक्स के अंदर देख सकते हैं। हालांकि जितनी भी ऐप्स का सब्सक्रिप्शन है वो तो वहां पे आएगा, लेकिन कुछ ऐसी ऐप्स होते हैं जिन्हें आप बाहर भी यूज कर सकते हैं। एग्जाम्पल की बात करें जहां पे आप Z5 को यूज कर सकते हैं, डिस्कवरी प्लस को यूज कर सकते हैं, सोनी लिव को यूज कर सकते हैं, हॉटस्टार को यूज कर सकते हैं। इसके साथ ही जो महंगे प्लान्स में अमेजन प्राइम वीडियो, नेटफ्लिक्स आता है ना, वो भी आप बाहर यहाँ पे यूज कर सकते हैं। लेकिन कुछ ऐसी ऐप्स जैसे वूट हो गई, वो सिर्फ एक्सक्लूसिवली Jio के सेट टॉप बॉक्स में ही चलती है, उनका आप यूज बाहर नहीं कर सकते हो। इसके साथ ही Jio Fiber के साथ Jio सिनेमा का सब्सक्रिप्शन प्लान इन्होंने प्रॉमिस किया है। लेकिन एक कमी यहाँ पर देखिए कि Jio सिनेमा तो वैसे ही फ्री में अवेलेबल है, और यहाँ पे अगर मैं उनका जो प्रीमियम जो HBO वाला कंटेंट है अगर मैं वो यहाँ पे देखूं तो उसके लिए यहाँ पे मेरे को पैसे भी प्रोवाइड करने पड़ते हैं। तो हो सकता है नई चीजें आगे चल के फिक्स करे। अगर देखा तो Jio सिनेमा का सब्सक्रिप्शन अगर ये लोग प्रॉमिस कर रहे हैं तो जो प्रीमियम सब्सक्रिप्शन उन्होंने जो अवेलेबल करवाए उसे कम से कम इन्हें यहाँ पे प्रोवाइड करना चाहिए। लेकिन अगर मैं OTT apps का कंपैरिजन करूँ ना तो Airtel से बेटर मेरे को हल्की सी Jio देखने को मिलती है कि कुछ ऐप्स को बाहर यूज कर सकते हो, कुछ इसके अंदर यूजफुल ऐप्स भी आ जाती हैं यहाँ पे जो ऑलमोस्ट सारी ऐप्स को कवर कर देती है। Airtel Xstream के अंदर सारी पॉपुलर ऐप्स नहीं आती है। हालांकि Airtel के अंदर एक बात है कि जो महंगे प्लान्स आते हैं ना वहां पे आपको Disney plus Hotstar, Amazon Prime Video और नेटफ्लिक्स का भी सब्सक्रिप्शन देखने को मिलता है। लेकिन इसके बाद मैं एक बात क्लियर कर देता हूँ, डिज्नी प्लस हॉटस्टार का दोनों ही जो ऐप होती है Jio और Airtel ये बेसिक प्लान देती है, प्रीमियम 4K वाला प्रोवाइड नहीं करती है। इसके साथ ही अमेजन प्राइम वीडियो जो प्रोवाइड करती है वो एक साल का दोनों प्रोवाइड करती है, और नेटफ्लिक्स का दोनों ही केसेस के अंदर बेसिक प्लान होता है जिसके अंदर आपको थोड़ा एक्स्ट्रा पैसा खर्च करना पड़ेगा 4K वाले को देखने के लिए। तो देखा तो ये एक स्टेट है, लेकिन बदले में यहाँ पे Airtel आपको विंक म्यूजिक और कुछ एक्स्ट्रा सब्सक्रिप्शन सर्विसेज भी देता है। लेकिन इसके साथ एक इंपॉर्टेंट बात होती है स्पीड और रिलायबिलिटी की। देखो Jio और Airtel दोनों ही काफी ज्यादा रिलायबल है, दोनों ही फाइबर टेक्नोलॉजी का यूज करती है। लेकिन Airtel के साथ एक बात देखिए कि जो स्पीड रहती है, अगर आपने जो भी प्लान ले रखा है हमेशा उससे स्पीड टेस्ट में थोड़ी ज्यादा स्पीड आएगी। मतलब 30 मेगाबिट्स का प्लान ले रखा है ना तो 30 की 35 भी हो सकती है। Jio वाले 30 की 31, 32 तक ही जा सकते हैं। पिंग वगैरह में भी ऐसा कोई खास डिफरेंस देखा नहीं, पहले Jio में काफी बेकार पिंग होता था, अब वो चीज Jio के अंदर थोड़ी इंप्रूव हो गई है। ये एक बात बता सकता हूँ कि दोनों की अवेलेबिलिटी अभी भी क्वेश्चन मार्क है। कुछ एरियाज होते हैं जहां पे सिर्फ Airtel अवेलेबल होता है, कुछ एरियाज होते हैं जहां सिर्फ Jio अवेलेबल होता है, और कुछ एरियाज में जहां दोनों ही अवेलेबल होते हैं। कुछ जगह Jio आना चाहता है लेकिन उनका फाइबर अवेलेबल नहीं है, इसलिए वो अपना एयर फाइबर लेकर आए जिसके अंदर 5G नेटवर्क का यूज करके आपको फाइबर ब्रॉडबैंड जैसी स्पीड घर पे प्रोवाइड करेगा। मतलब एक डिवाइस आपके घर के बाहर लगेगा, वो डायरेक्टली 5G टावर से कनेक्टेड हो जाएगा और आपके घर में एक वाईफाई राउटर होगा जो आपको हाई स्पीड यहाँ पे प्रोवाइड करेगा। इस कंसेप्ट को Jio इंप्लीमेंट करने वाली है, लेकिन Jio ने पिछले साल इस चीज को दिखाया था, अभी तक ये चीज मार्केट में नहीं आई है। कब आएगी, प्लान्स कैसे होंगे, ये एक बात है। और Airtel के बारे में ऐसे किसी डिवाइस की अभी इंफॉर्मेशन नहीं है, हो सकता है Jio के आने के बाद Airtel भी इस टाइप का एक डिवाइस यहां पर निकाले। तो यार ये भी एक ऐसी चीज है जो कि आने वाले समय जिसका हमें ख्याल रखना पड़ेगा, क्योंकि हो सकता है कहीं पे अगर दोनों ही अवेलेबल ना हो तो जो एयर फाइबर का कंसेप्ट आ रहा है ना, ये लोगों की काफी ज्यादा मदद कर दे। इसके साथ ही चलिए दोनों के प्लान्स को एक बार कंपेयर कर लेते हैं। जैसे कि मैंने बताया कि 40 Mbps का प्लान 499 प्लस GST से यहाँ पे Airtel में शुरू होता है। वहीं जो बेसिक जो प्लान रहता है वो आपका 399 से शुरू हो जाता है Jio के अंदर। 800 रुपीज में आपका 100 Mbps Airtel देता है तो Jio 700 रुपए में प्रोवाइड कर देता है। लेकिन वहीं बात करें हजार रुपए में जो Jio है वो 150 Mbps।
की स्पीड देता है, लेकिन जो Airtel होता है वो 200 Mbps की स्पीड प्रोवाइड करता है। लेकिन Airtel भी इसी के साथ ही आपको एक साल का Amazon Prime Video, Disney plus Hotstar, 10 से ज्यादा OTT apps, इन सब के सब्सक्रिप्शन भी प्रोवाइड करता है 200 Mbps स्पीड के साथ। वहीं यहाँ पर जो Jio है 14 OTT apps को यहाँ पे टोटल प्रोवाइड करता है। इसके साथ ही अगर नेटफ्लिक्स एंजॉय करना है ना, तो नेटफ्लिक्स के लिए दोनों ही कंपनियां लगभग सिमिलर चार्ज करती हैं। लगभग fifteen hundred rupees per month pay करना पड़ेगा 300 Mbps स्पीड का, लेकिन यहाँ पे जो नेटफ्लिक्स का प्लान मिलेगा वो बेसिक देखने को मिलेगा, बस ये एक डिफरेंस है। और Airtel वाले देखा तो 300 Mbps के बाद सीधे 1 Gbps की स्पीड को प्रोवाइड करते हैं, जिसकी लोग 4000 रुपीज पर मंथ चार्ज करते हैं। और सेम रेट में Jio भी 4000 रुपीज पर मंथ में 1 Gbps की स्पीड प्रोवाइड करती है। और एक बात बता सकता हूँ, 1 Gbps वाला प्लान ये कंपनियां अनलिमिटेड कहते हैं, लेकिन दोनों में 3300 GB की लिमिट रखी हुई है। और अगर आपको ज्यादा रिक्वायरमेंट हो तो Jio ने बस एक साढ़े आठ हजार रुपए में 6600 GB वाला भी एक प्लान निकाल रखा है। बस ये एक चीज का डिफरेंस है। और Jio बस यहाँ पे सिर्फ थोड़ा सा आगे सिर्फ इसलिए निकला क्योंकि यहाँ पे आपको 500 Mbps वाला भी एक प्लान देखने को मिलता है, जो कि 2500 रुपीज का आता है। कुल मिला के बात की जाए तो 300 Mbps के जो ऊपर के प्लान है वो टोटली इतने वर्थ नहीं है। यहाँ पे उनके अंदर आपको ज्यादा स्पीड मिल रही है, लेकिन इतनी रिक्वायरमेंट नहीं रहती। ज्यादा से ज्यादा 300 Mbps लिया जा सकता है अगर आप बहुत ज्यादा डाउनलोडिंग करते हो और OTT apps का सब्सक्रिप्शन चाहिए। लेकिन जो मेजोरिटी जनता है 100 से लेकर 200 Mbps तक के जो प्लान है उनके लिए यहाँ पे टोटली यहाँ पे परफेक्ट रहते हैं। लेकिन मान लीजिए अगर आप कंटेंट क्रिएटर, अगर आपको ज्यादा अपलोड करना है तो वो चीज वहां पे वैल्यू प्रोवाइड करेगी हाई स्पीड, या फिर लाइव स्ट्रीमिंग करनी है वो। अगर आपको कंटेंट सब कंज्यूम करना और बड़े बड़े गेम्स डाउनलोड नहीं करने, 100 Mbps is more than enough. Even जो बेस प्लान होते हैं वो भी यहाँ पे लिए जा सकते हैं इनके। इसके साथ ही बात करें सर्विस की, तो सर्विस भी दोनों कंपनीज की बहुत ज्यादा अलग रहती है, शहर टू शहर, एरिया टू एरिया डिपेंड करती है। आप लेने से पहले एक बार ये देख ले कि Airtel ज्यादा अच्छी सर्विस दे रहा है कि Jio दे रहा है। कुछ एरियाज के अंदर Airtel की सर्विस अच्छी है, Airtel का नेटवर्क डाउन नहीं होता, कुछ एरियाज में Jio की सर्विस काफी अच्छी रहती है। इस चीज का कोई फुल प्रूफ आंसर नहीं है, region to region, area to area चीज बहुत डिपेंड करती है। इसके साथ बात करें प्राइसिंग की, Jio का पूरा राउटर और सब कुछ होता है वो सब फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज में लोग लगाते हैं। लेकिन अगर आपको Jio का सेट टॉप बॉक्स चाहिए तो उसके लिए आपको अलग से हजार रुपए देने पड़ते हैं, तो टोटल ट्वेंटी फाइव हंड्रेड रुपीज यहाँ पे कॉस्ट आ जाती है। और वो आपको लेना ही पड़ेगा अगर आप कोई महंगा प्लान ले रहे हैं जिसके अंदर OTT सर्विसेज है, क्योंकि OTT सर्विस का एक्टिवेशन वगैरह सब आपको Jio सेट टॉप बॉक्स से करना पड़ेगा। इसके साथ ही जो Jio वाले वाईफाई राउटर देते हैं वो 2.4 गीगाहर्ट्ज का होता है। वहां पे आप कंपनी से रिक्वेस्ट कर सकते हैं कि आपको 5 गीगाहर्ट्ज वाला प्रोवाइड करें, क्योंकि अगर आपने 100 Mbps से ज्यादा स्पीड वाला प्लान ले रखा है तो 2.4 गीगाहर्ट्ज में आपको इतनी स्पीड देखने को नहीं मिलेगी। Airtel भी यहाँ पे फ्री में प्रोवाइड करता है अपने कनेक्शन को, लेकिन यहाँ पे अपने भी सेट टॉप बॉक्स को फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज में बेचता है। और अगर आप थ्री मंथ या सिक्स मंथ या वन ईयर का लेते हैं तो ये इंस्टॉलेशन बाकी सारी चीजें यहाँ पे फ्री कर देते हैं। Jio में बस डिफरेंस एक छोटा सा आता है कि कुछ प्रीपेड प्लान से कुछ पोस्टपेड प्लान से।
पोस्ट पेड वालों में कुछ OTT apps का सब्सक्रिप्शन उन्होंने दे रखा है, लेकिन देखा जाए तो ओवरऑल जो प्राइसिंग रखी है प्रीपेड और पोस्ट पेड वालों की वो सिमिलर है। Airtel वालों के भी जो प्लान है वो भी यहाँ पे काफी ज्यादा सिमिलर है, आप देख सकते हैं। हालांकि देखा तो दोनों ही यहाँ पे काफी अच्छे हैं, दोनों को मैंने अलग अलग टाइम पे टेस्ट किया है। पर्सनली तो मैं यहाँ पे Jio यूज करता हूँ क्योंकि Jio की सर्विस अच्छी देखने को मिलती है और यहाँ पे जीरो डाउन टाइम मेरे को देखने को मिला Jio के अंदर। लेकिन अगर आपको Airtel अच्छा लगता है तो आप Airtel के ऊपर भी जा सकते हैं। कुछ एक्स्ट्रा सर्विसेज वगैरह लोग अपनी प्रोवाइड करते हैं। Airtel की एक्सट्रीम ऐप के अंदर अगर आपको इंटरेस्टेड है तो वो चीज वहां पे आपको एक्साइट कर सकती है। Jio में बस ये कि Jio के सेट टॉप बॉक्स में सारी की सारी ऐप्स का सब्सक्रिप्शन मिलता है, कुछ ऐप्स को बाहर यूज कर सकते हैं। और Jio टीवी प्लस की भी एक ऐप उन्होंने डाल रखी है, जैसे Airtel की एक्सट्रीम है कि उसी ऐप के अंदर सारी चीजें आप यूज कर ले, लेकिन वो उनके सेट टॉप बॉक्स तक लिमिटेड है। तो Jio ने थोड़ा रिस्ट्रिक्शन कर रखा है अपने इकोसिस्टम के अंदर कि Jio के अंदर ही लोग रहें। अगर मैं यूजर बेस की बात करूं तो Jio Fiber यहाँ पे ऑलरेडी नंबर वन है India के अंदर और Airtel थोड़ा सा पीछे आता है। लेकिन देखने वाली बात है जब फ्यूचर में Jio का Jio Air Fiber आता है तब इस कहानी में क्या ट्विस्ट आता है। और ये भी देखना है कि Airtel इसकी कंपटीशन में अपना कुछ 5G वाले डिवाइस निकालते कि नहीं निकालते, ये भी एक देखने वाली बात होगी और इनके प्लान्स क्या होंगे, तो उन सब के लिए भी आप वीडियो के अंदर बने रह सकते हैं। बाय the way आप लोगों की प्रेफरेंस क्या है, Jio या Airtel, ये बात नीचे कमेंट बताना भूलना। Thank you आपको वीडियो देखने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वन के अंदर। Good bye.